कि चले सुरो करते हैं इसका डिस्केशन हमारा डिस्केशन है आज का फटलाइजेशन एंड इंप्लांटेशन के उपर हुपर हुमन रिप्रड़क्शन क्लास 12 इंसी याल्टी का डिस्केशन चल रहा है जो कि आपके नीच 2024 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बाकि आप एक छिस्टम को सेपरेटली अलग अलग आपको वीडियो मिलेुटीओ सिस्टम कम लेगा więks!..ट्षायक्श है इस सिरीज में में स्क्रीशन के ऊपर मेंस्टल साइकल जिसमें ओविलेशन होता है और अगर फटलाइशन का इवेंट नहीं हुआ तो मन्त के एंड में रहुआ जो नॉर्मल टाइम पीर होता हुआ उसके एंड में लेट्स टॉपिक उसके बाद है फटलाइशन एंप्लांट करते हैं हम किसकी सपर्म की इन्ट्री होती है जैना मेें फीमिल बॉड़ी में फीमेल की बॉड़ी में और इन्सीमेनेशन का क्या प्रोसेस है? इन्सीमेनेशन होता है कैसे है? alors कॉया से यह जिसको हम और क्या बोलते है ? sexual reproduction या sexual intercourse वहांसे इस पर मोटाइल है एस से मशलिया या फैलोपेन ट्यूब में और फ्रूआट डी प्रोसेस जैसे ही इंटर करता है वो फिमेल की बॉडी में इस पर उसमें एक और सब्सक्राइब करती है और इधर से इस पर्म की इंटर करती है तो ठीक होगा मीटिंग हो जाएगी और अगर टाइम पे नहीं पहुंचा तो मीटिक नहीं ही होगी ओव आपना फिर से वापस चला जाए जा बहुता है स्कीन desafi के universe के आदर होता है Actually होता है नहीं होता है अब यह जो की वाद रिलीज होने के बाद में अपने अपने इंटल करे तो फ्रोडी को सब्सक्राइब करना है चलाइब जैसे नॉर्मल मीटिंग करते हैं आप डिसाइब करते हैं यहां मीटिंग करेंगे तो यहां पर हमेंजा इस सब्सक्राइब करेंगे कि वो सब्सक्राइब to be a फ़िर को जो एंपुला री जयन एवा एक पार्क या उसी में जाकर मीट करते हैं अगर मीटिंग हो गई सक्सेस्फुल हो गई तो वक्राइशन का इवेंट हो गया और बाद में वह फैलेशन का इवेंट होने वा जाइगोड बनेगा फिर वो क्या क करेगा इंप्लाइंट होगा कहा यूटरस में जो इंडोमेट्रियम होगा अगर सक्सेस्फुल इंप्लाइंटेशन हो गया तो प्रिग्नेंसी इस्टैब्लिस हो जाएगी तो जब तक बच्चा पैदा नहीं होता है उस प्रियोड को क्या बोलते हैं और यह कम हो सकता है अभी में जो मैमेल्स हैं उसमें भी यह जस्टैशन पिरियोड वैरी करता है जैसे एलिफैन की केस में 24 मन्थ का होता है मतलब दो साल का लगवग सबसे ज्यादा आलमोस्ट मतलब वन अब धायस्ट जस्टैशन पिरियोड है प्रॉब्ली गोट का जो बकरियां होती उनका देखे बाहर बन लगा फीटर से तो उसके बाद वह बाहर आएगा तो जबह सब्सक्राइब यह करके जो मेंजर इवेंट से हम इसको समझते हैं ठीक है समझने से पहले हम एक के बारे में था जान लेते हैं कि NCRT की इमेज ऐसे ही डाइप की इमेज है आगे हम देखेंगे NCRT की इमेज है इस ही को थोड़ा सा इन्दे और अब नहीं पूहाई भाला है जो नहीं है जो एक लेंग अनिमल है उनकी हम बात करते हैं अगर चिकन खाते घंडा खाते हो इंगा पढ़ने के लिए आप देखा तो हो भी हनदगा चलते हुए आपने देखाऊ सप्थे सब्सक्राइब कर नॉर्मूरी ये लुखेग है सबस्तान्स निखलेगा पाइट कलर का यहां से पूरा का पूरा यंग्रियों डबनेर है तो यॉक का क्या का मैं है यह nutrition प्रवाइड करता है क्यों क्योंकि अंडा जो है मदर की बॉड़ी से डिटेच हो चुका है मदर की बॉड़ी में एक जो है है नहीं वो डिटेच हो चुका है तो nutrition कहां समी लगाए developing embryo को तो एग-laying mammals में जो अंडे देने वाले एनिमल होते हैं उनमें कुछ-कुछ के कुछ-कुछ अंडे में बहुत जादा याओक होता है उसको macro या mega-lacithal बोलते है उसको macro-lacithal बोलते है और जिसमें नहीं के बराबर या absent होता है उसको बोलते है ए-lacithal एग यहां पे हमने mention नहीं किया वर्ड अब ध्यान से सुनिए नहीं तुम्हें अपडेट करूंगा तो उसमें डाल दोंगा इस पोजीशन पर एलसी थल बोलते हैं तो हमारा एक जो है एलसी थल है क्यों कि हमारा जो एक है वह फटलाइज फीमेल की बाडी में होगा और पूरा का पूरा इंब्रि वाला होता है उदर सी पस्कूरी सिस्टम राप जाता है मठले मठी और यह रहता है क्या कि हमारे एक में होता है हम जाने एक लहाँ है यहां के इसले रहे हैं, क्योंकि यहां के एक फिरल्पाइग्ण लिखा हुगा, जैसे आप राइट साइट की इमेज देखेंगे, इस्ट्क्चर sì्ल आपो मुणम मॉखन लिए न यह हमारा है घृती बे और लाइन स्पेस दिया हुआ है जो मेंब्रेन होती है उसके बाहर का जो इस पेस उसको पेरी वाइट लाइन स्पेस बोल रहे है तो जो चिकन एग है या ऐसे टाइप के जो एग होते है इनका जो यॉक है यह सराउंडेड होता है मेंब्रेन से है भाइटियलाइन मेंब्रेन बूलते है उसके का मतलब है जो एक यॉक कावर करता हो यह करता है अब सर्च करेंगे तो कहीं कई आपको यह भी मिलेगा अच्छे इंस्टिट के कि holes कि यहां पर मेंब्रेंन हें यहां पर मेंब्रेंन मेंब्रेंज पर इसका मतलब यहां पर जिक्तर होना चाहि Timothy यह है लेकिन है consider किया है तो इसका मदब consider किया है ठीक है यह नहीं दिखाया गया यहां पर यहां पर तीन इस्ट्रक्टर दिख रहा है पर यह सबसे अंदर वाई लेयर सबसे अंदर वाली लेयर जो की एग है हमारा आप और यह यहां पर आती है और यहां कि लीएशन करना रेडिएट करती है उनको बोलते हैं लिख यहांद है है तिक है वैसे यहां पर भी है और बीच में आपका निपलियर से तीक है अब आते हैं फटलाइशन के इवेंट पर इस पर आता है तो बाहर से अंदर से निकल ना इस पर पहुंचा मीटिंग पॉइंट पर दोनों एक बेंच पर पैठे है कहां पर लड़ी बैठा हुगा का इस पर्म की इंट्री हो जाती है तो अगर नहीं होगा तो नहीं होगा बाकि अधर कंडिसन से भी मेट होनी चाहिए ऐसा नहीं कि मतलब अगर पहुंच गार फटलाइशन का इवेंट हो जाएगा सक्सेस्फुल इस्टैबलिस्मेंट हो जागा प्रिग्नेंसी स्टैबिस हो हुआ है एंपुरा रिजन में और इस पर महां पर पहुंच गया विदिन पर ट्वंटी पॉर आर यूजवली कभी-कभी और लेट भी हो सकता है मतलब 24 गंटे और जो भी है में भी फ्यूजन हो सकता है इसका भी काम होता है कुछ-कुछ यह प्रोटीन सिक्रीट करती है एक्षोल में जोना प्रिशुडा के जो लेयर होती है उसकी भी प्रोटीन जो है आसर से क्रेवल और के वह तो जैसे ही यह करेगा कोरोना रेडिएटा में ठीक है और मौडिफिकेशन शुरू होना शुरू और बोलते हैं एक्रोजो में इसमा इंजाइम्वे मरे Mississippi है राइसीन चता है किना में आसरी असरties करेगा जैसे ही यह यह तर्ट होता है जुना अपर नहीं करेगा यह तो मही प्लिटा से ठीक है हमने पढ़ाना भी कैपा सिटेशन का प्रोसेस में यह भी है कि जो एक्रोसोन के मेंब्रेन ऐसे कवरिंग है वो लूजेन होती है पहले बिल्कुल डाइप रहती है जैसे हिंट्री हो जाती है यूटरेस तक पहुंचते-पहुंचते वो लूजेन होना शुरू हो जाता है और है वहाँ पर रिलीज हो जाते हैं और वह रिलीज करके क्या करते हैं मेंब्रेन को डिस्रॉप्ट करते हैं ब्रेक करते हैं बनाते हैं इंट्री होल इंट्री पॉइंट ठीक है तो जोना प्रिसुडा लेयर और जैसे ही मीटिंग होती है वो क्या करता है जोना प्रिसुडा क होता है आपका white line membrane में पहले वो थिक थिन रहती है पतली सी रहती है बाद में क्या हो जाती है मोटी सी हो जाती है थिक हो जाती है so that so that polyspermia को prevent किया जा सके polyspermia का event मतलब क्या है कि एक ही ओवा में या एक ही एग में ठीक है multiple sperm जो है इंट्री कर जाए तो thickening of the white line membrane और modifications in the जोना प्रिशिड़ प्रिवेंट्स दी इंट्री आफ further response मतलब एक sperm अगर इंट्री कर गया तो उसके बाद इंट्री नहीं होने चाहिए तो जो ये modified membrane होती है उसको बोलते है fertilization membrane fertilization membrane का मतलब यह नहीं कि fertilization करवाता है no fertilization membrane यह है कि जब sperm इंट्री कर गया वह वह में तो उसके बाद दूसरा sperm या दूसर दो से ज्यादा इस पर मतलब एक से ज्यादा इस पर्म की इंट्री नहीं हो polysperm मतलब भेड़ सारी sperm इंट्री कर जाए जैसे यहां पर तीन इस पर्म दिखाए लिए तो इसका मतलब यह ब्लॉक कर दिया अधर इंट्री स्पर्म सार्य पीछे-पीछे-ज़ए जर्णी को फट्रीप्शन देख लएं क्या होता है उसके बाद में सब्सक्राइब करता है कि एक ही एक ही इस पर्म जो है फटलाइज कर सकता है ओवम को बसी क्रीशन आफ दी एक्रोजोम हेल्प दी इस फर्म इंटर दी साइट प्लाजम अब दी जोना प्लाजमा में अभी मैंने बताया इस इंडूसेज दी कंपलीशन अफ दी नियॉटिक डि से दूरिंग दी ओपिलेशन प्लासेस कब 14 में दिन अभी मिनिस्ट्रेशन जो मिनिस्ट्रेशन साइक्यों के 14 में दिन होता है उस दिन पर ठीक है तो वो वो मियोसिस की सेकेंड अभी स्टेज जो है कंप्लीट नहीं हुई है वहीं पर अटका हुआ है मतलब एक पोलर तो म सब्सक्राइब यह हो रहा है जैसे इस पर्म यहां पर हो रहा जैसे इसपर्म का टच और से होता है कोई पोवा का जो मियोसिस में जो अटका हुआ जो फेज ऋने वो इन्डीयू सो जाता है इस टीबिट हो जाता है नि वस इस façon कमपलीट हो जाती है अले मी ऑसंग उने का मतलब पहला भीうん equal था क्योंकि एक हमने एक बनाया था ठीक़ है और दूसरा polar body बनाया था ठीक है दूसरा भी डिविजनज होता है वों एक्वल ही होता है इक्वल नहीं होता है यह दीफर है करता है यहां पर सारे Dimagem जो होते इक्वॉल होते हैं इसलिए जितने भी सब इसपर्म बनते हैं कोई degenerate नहीं करता है यहां में क्या है दो polar body बनती है ठीक है दो अबर अलगर यहां पर देखें तो तीन पूलर बनेगी पहली और वह भी सब्सक्राइब और यहीं पर यहीं बेबी का सेक्स डिटर्माइन हो जाएगा कि जो इसपर्म आया है ठीक है उसका वाई क्रोमोजोम फ्यूज किया है ठीक है मतलब मीटिंग किया है अगर यहीं पर सेक्स करेगा तो सेक्स डिटर्माइन किया है तो सेक्स डिटर्माइन करता है हमारे केस में लिए रहे है आईए इवेंट को समझते हैं यह देखिए आपको राइट साइड में एक दिया है सब्सक्राइब यह दिखाए गया है उसका फुरा समोता है जिसमें इंजाइन वर्य होते हैं लेप साइड की इमेज आपको दिखाई है सब्सक्राइब दिखाए कैसे होता है तो इसमें एक नंबर कहा दिखाए है सबसे उपर साइड में सब्सक्राइब मेंक्स कॉंटक्ट विद दी ए ओवा बैठा हुआ है एंपुला रिजन वे फैलोपेंटी उपके मीटिंग वेट कर रहा है ठीक है इस पर पहुंचा और हगिंग हुई ठीक है टच हुआ हग करते हैं ना मीटिंग हुई है बस मीटिंग इसपर्म की मीटिंग हुई वह वास है ठीक है दूसरे में क्या हुआ है एक क्रोसम रियक्ट विद दी जोना पेलुसिडा लेयर जोना पेलुसिडा की लेयर है यह मोटी सी लेयर ठीक है जोना पेलुसिडा की लेयर से यह रियक्ट करता है इ क्रोसओं रिЕक्ट बीच का इस्पेस पेरी वैट लिएन इस्पेस धूह है ने मेंब्रेन है और यृदा के लेर के बीच का इस भी फेस होता है ठीक है जर्zarum का है यहां पर वाइन मेंब्रेन जो होती है है वाइटलाइन मेंब्रेन वह कनवर्ट होती है उसको मेल में या मैमल के केस में क्या बोलते हैं तो मतलब एक की मेंब्रेन एक की जो प्लाज्मा मेंब्रेन है उसके और जो प्लाज्मा मेंब्रेन है उसके और प्लाज्मा के बीच की जो मेंब्रेन है वह प्लाज्मा मेंब्र हो फिस्पर्म उस्पर्म का प्लाद्मा मेंद्रेन और एक्रादमा मेंद्रेन अभी twins कर रहे हैं але EL Ollie स्पर्म का नुब्लियस फार्चमेंस लेखेंगे इंटर कर τα ला है ठीक है डिखाए गया है is a सब्सक्राइब नुक्लियस चर्ट में में कहा है क्वार्टिकल ग्रेन फ्यूज विद्धी एग प्लाज्मा मेंब्रेन विच रेंडर्स दी वाइट लाइन लेयर इंपनेटरेबल टुद इस पर्म देखने न यह बना रहा है जैसे ही को कर रहा है क्वार्टिकल ग्रेन इस इको दिख रहा है क्लिएब यह गए यव दिख शॉन इसमत्री में प्लाइब ध्युजन ह हुए प्लाजर्स में नुक्लियस उप्लाइड मतलब फूजन हुगा तो यहां पे हम एक की जरनी दिखा रहे हैं मतलब की जरनी निकलने से लेके फ्यूजन तर फ्यूजन से लेके से उंप्लांटेशन तर फिर फ्यूजन निटान थे एक नुप्लियस से सब्सक्राइब नार्ज है तर फ्यूजन की बाद स्टेप वन क्या है एग लीफ्स दी ओवरी और इंटर्स दी फैलोपीन ट्यूब सत्पे पहला ओवलिशन का प्रॉसेस हुआ ओवरी में वहां से फिंब्री जो फैलोपीन ट्यूब का है उसने ओवा को या एक को रिसीब किया रिसीब करके एंपुलारीजन में धेजा इस पर यह कहां आता है कहां आता है यूटरेस में आता है इंप्लांटेशन के लिए देखिए चौथा इस्टेज दिया हुआ है कि आप सेल अटैस्ट टूधी यूटरेस एट डिस्टेज को और क्या बोलते हैं यह इमेज आपकी एंसी एवलिपले को यह शोड़ी ऑपका उससे हैं इनसाइकलोपीडिया ना इनसाइकलोपीडिया ब्रितानिका की इमेज है ठीक है है एक दिखायगा है दिखाया गया है इस पर मारा यहां पर लूरूला इस्टेज़ में ही जाके वहाँ पर अंदर पहुंच गई टूपोब्लास्ट बनती है तोपोब्लास्ट उपर के लीयाज होती है जो कि अटेज करती मतलब और डिवेजन हो गया आठ से सोलर से 32 स्टेज पहुंचता है उसके बार क्या होता है ऐसे स्टेज को हमने अभी देखा है एक बार रीट करते हैं क्या चीजिए है इसमें जाइगोर डिवाइट माइटोटेकली जिसको क्लीवेज बोल रहा है हमने बोला ठीक है डिवेज क्याँ है ऊत्राइट के अंदर है इंब्रियो विदय देख़ाएटे को लुचा हुलते इस टेज वोलते हैं इंब्रियो विंस्टीन इम्ध्रियोह में शिहें उसको ब्लाश्डो इस्ट बोलते टे ब्लाश्डो इयर इन ग्लाश्डो ब्लाश्डो सस्ट के अंदर जितनी ब्लाश्डो मियर स्टा pen तो और डा में गृम्प्र साहरं सींट ऐंहें है नहीं nom एगर नहीं क्या करते हैं इंब्रियो 유구나 में बनाती इंब्रियो का देवलेप्मेंट को गा बढ़ना शुरूब होगा डिफेरेंट डिफेरेंट टाइम पर यह जैसे यह अटाइजमेंट होता है जो यूटरस की वाल है सेल है इंडोमेट्रियम जिसको बोलने है उसका डिविजन बहुत फास तरीके से होता है और यह ऐसे पूरा कवर कर लेगा इंब्रियों को ऐसे लाता है कि अज़र डिफेरेंट इंडोमेट्रियम अब दी यूटरेस क्यों क्योंकि डिविजन जो है इंडोमेट्रियम का बद फास्ट परीके से हुगा है आफ्टर दी अटेच्मेंट अब दी ब्लास्टोसिस्ट या टोफो ब्लस्ट दिस इस काल्दी इंप्लांटेशन अब ही कह सकते हैं प्रेग्नेंसी स्टैबलिश हो गई बीच में कभी प्रेग्नेंसी अवार्ट हो सकती है लेकिन अभी फिलाल प्रेग्नेंसी स्टैबलिश हो चुकी है ठीक है क्लियर है नहीं प्रेग्नेंसी एंड इंब्रियोनिक डिवलोप्मेंट तो आफ्टर इंप्ल जो ट्रोफोब्लास्ट था जो अटेच हुआ है आपका इंडोमेट्रियम से ठीक है उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन्स आते हैं कहीं पर भी आप ध्यान रखेए कि आप भी विलाई तर्माता है प्रोजेक्शन्स है जैसे इंटेस्टाइन में भी विलाई होते हैं वो स प्रोजेक्शन्स उसमें आ रहे हैं इन दोनों को मिला के मतलब ही दोनों जो मीटिंग पॉइंट है जहां पर अटेच हुआ है तो यूट्राइन की टीशू और इधर से आपका प्रियोनिक विलाई जो की ट्रोफो ब्लास्ट के आउटर सर्पेस वेसे आपियर हुए है उसको मिला के प्लेसेंटा बोलते हैं और प्लेसेंटा क्या है इट इस इस्ट्र अटेच करके रखता है किसको जो डेवलपिंग इंब्रियो है और फंक्शनल यूनिट क्यों है तो कि यहीं पूरा पूरा नरिस्मेंट जो पहुंचेगा मदर की बॉड़ी से इंब्रियो को प्लेसेंटा से होते हुए ही जाएगा प्लेसेंटा से एक स्ट्रक्चर अटेच तो या इसे बचिए बच्चे को मिलेगा इसीले मतलब अंदर होता है तो कुछ आप अल्कोहल नहीं करने के लिए बोलते हैं कुछ और को बिच्चे को इंपैक्ट करेगा क्योंकि जितना भी चीज मदर की बॉडी में हो रहा है वो सारा बच्चे को डायर्कली डायर्कली कनेक्टेड है सिस्टम से यह देखिए आपका यह प्लेसेंटल विलाई है जो अब आपने बताया ठीक है यह अंब्रियो है इंब्रियो से प्लेसेंटा से जुड़ा हुआ है अब्रिकल कॉड ठीक है इसमें आपकी ब्लड वेसल्स होंगी जहांसे आपको ब्लड वेस्ट्वल सिस्टम जो मदर से आ रहा है पूरी सप्लाई नियुक्रिशन लेके आने का आप करेगा यह यह नहीं होता है लेकिन यह जुड़ा हुआ हुआ है यह यह स्टेम से कुछ-कुछ तो सबस्टांस हो सकता है मां लिजे कभी लेही लिया इस्मोकिंग करे लियुकिन इंप्लेट तो करेगा लेकिन यह यहीं काम होता है इसको ने ब्रेकडाउन करने काम करता है यहां पर यॉक्स नहीं होता है लेकिन यॉक नहीं होता है इस बात को ध्यान लगिएगा और नीचे साइड में आपको दिया हुआ है यहां पर मुकस सिक्रीट होके इस जो पतला एरिया है इसको ब्लॉप कर देता है ताकि अंदर और बाहर जो वजाइनल ओपनिंग से इंफेक्शन को ही ना आ सके कुछ भी इंट्री ना कर सके जो की डेवलोफिंग इंप्रियों को एफेक्ट करें और यहीं होता है बर्थ के त ब्लेवरी होता है इसका मतलब अभी डेवलोप्र हो चुका है डिलीवरी होनी है इसकी ठीक है प्लेशन्टा टू अंब्लिकल कॉर्ड टू इंप्ली यह सप्लाई होती है किस चीज की न्यूक्रियंट एन और और को और उल्टा डारेक्शन में आप देखेंगे मतलब इंब प्लेसेंटा प्लेसेंटा इंडोक्राइन सिस्टम भी काम करता है क्यों केवल और केवल प्रेग्नेंसी के टाइम पे कुछ हॉर्मोन की बादी में रिलीज होते हैं वो प्लेसिन्टा से रिलीज होते हैं । इसट्रोजन इस्टोजन बी रिलीज होटा प्रोजस्ट्राव लिए से याद रखेगा और दो एक्स्क्लूसिव है ठीक है जैसे HCG HPL and relaxing K1 और केवल प्रिग्नेंसी के टाइम पे यह आपको मिलेगा केवल और केवल प्रिग्नेंसी के टाइम पे यह एक्स्क्रीट होगा सी्क्रेट होगा उसके अलावा नहीं होगा दे रहें से हमोन फॉपरी करांगे दिलिबरी कराने में हैं प्रेक्षी में एलक्सीन है रिलाक्स कराने काम करेगा ठीक है धुरिंधी प्रिगनंसी देवल अफ अधर हार्मोन लाइक इस्जाज प्रोगिस्टेस्टरॉं कर्टिसोल प्रोलैक्टिन थाइरॉक्सिन इट्सेटर इंक्रीज़ सेवरल इंडी मैटनल प्लॉड इसे लिए डिलिवरी के बाद भी काते ने कि थाइराइड का इसु होता है मदर को भी क्यों कि थाइरॉक्सिन का लेबल बहुत ज़्यादा होता है लेकि नॉर्मली ये सब्सक्राइब इसलिए इसलिए इन सब का जो लेबल है बढ़ा हुआ रहता है इंडोडर्म और बाद में क्या होता है मीजोडर्म भी बनता है इंप्लांटेशन के जस्ट बाद इंडोडर्म से जो डिराइब तो बनेंगा भी तो बनना सुरू होगा ठीक है लेटर मेसोडर्म आपीस नसे एक्टो गया लेए सुर्पो से अचेछ यह अजिंडरी को अगर्टेशन कोमा गया है इसमता है उसके से में ससक्राइब build up होगा उनहीं की भुछ coti इनको इस्तन सेल वोलते हैं ठीक है और इसे सेल होती है यह बड़े हस्पिटल से उप्रेशिप है उदिधाने करने की चया करते हैं आज phenomenal प्रिग्नेंसी ठीक है इंडियो डेवलप्मेंट जो रहा हो उसी समय क्या करते हैं और फिरीका नहीं होता है तो से क्या होता है डेवी का मतलब लगवाद दस बारें साल पंदर साल एडल रेस्टेज आने तक अगर कुछ भी डैमेज होता है या बाद में भी उसका टाइम पी के अंदर में होता है वह प्रॉसेस बड़ा जैसा है हम ऐसे आसानी सी दस मिर्ट में ऐसे नहीं समझा सकते हैं आपको बाद में समझाए तो कैसे रोल होता है कैसे यह नए और को कैसे डेवल्टब किया जाता है इसके तुरू है कि लेने गिनी आर्गन फॉर्मेशन दूरिं जो खत Repeat मैं मतलब आउंद ले यह मतलब अखिंद इसरा महिना खतो होता है मतलब अबोर के चुके यह मतलब जो अल्टा vive है propos वह तीन महीने कर पाएंगे उसके पहले नहीं कर पाएंगे तो यह हुज पूरे छीज देफलाप को चुके रहते हैं फिटस पार की तो हम्हिट मेंट सुरुत ह Built और उसके हेयर जो हेयर पर पानना शुरू होता है ठीक है और इस प्रिमस्टर जो ठीक होगा ठीक है मतला 24 विक हो गया अब पहले इसे बंद रहाती है उसके बाद यह सेपरेट हो जाती है ठीक ऑई लेस्स बन जाता है यह और बादी पे यह होते हैं और फूली डेबलब ने खतम किया है इंप्लांटेशन का इवेंट यह बहुत दो ही स्लाइट थे हम ने छोड़ दिया था फिर भी पढ़ लेते हैं इसको सेम में मैं इंक्लूट कर देता हूं सो पार्चुरेशन मतलब पार्चुरेशन का मतलब होता है चाइल बर्थ जो मदर होती है वो बच्चे दिशने इसको हम बोलते हैं निउरो इंडो क्राइन मेकेनीजम तो पार्चुरेशन का प्रॉसेस्श जो होता है निउरो इंडोक्राइन मेकेनीजम है ठीक है बस सिगनल कमज फ्रॉम दी फुली डेवलक फेटस अदिप्लेशन्टा जब डेवलप मनतलब फीटस पूरे की एक पूरे तरीके से हो जाता है तो एक सिग्नल देता है कि हम डेघ्नाप हो चुके हैं भाई हमको बाहर निकलना है ठीक है उसीडनल मिलता है उसके एक और डिंग यूटरेस की वाल जो है क्या होती है कॉंट्रैक्ट होना शुरू करती है ठीक है हमने पढ़ा है ने Indometrium, Myometrium और Perimetrium तो जो Myometrium की Wall है मोठी सी वो क्या है contact होना जरू करती है ठीक है तो signal कहाँ से आता है Fully Developed Fetus और Placenta दोलों मिल के signal देते हैं और यह signal है क्या इसी signal को बोलते है Fetal Ejection Reflex Reflex है Fetus से निकला हुआ है और Fetus को बाहर निकलने के लिए यह Reflex दिया जा रहा है यह क्या यूटराइन पॉसको और ऐसे पूष करता है ठीक है और डिलिवरी के टाइम पर आपने देखा होगा मुवीज में ही सही करते हैं और नेचरल ही मतलब जो तो नेटर्वल सिस्टम है हमारा यूटरास खुद से भी कॉंटेक्ट हो रहा है ठीक है और इसको कॉंटेक्ट कराने में और एक फार्मोन हेल कर रहा है कॉन ऑक्सिटोसीन जो कि रिलीज कहां से हो रहा है आपका एंटीर एंटीर नो पॉस्टीर पीटूट्री से दो टाइप चरुलें और जरूरी है अगर लेवार पर नहीं होता है तो ऑक्सिटोसीन का इंजेक्शन या आयोसा इंजेक्शन दिया जाता है कॉंक्ऌट्रेक्शन को मिलिए और करता है और यह ब्राप करने के लिए और ज्रіलीज में लगे फीडबैक मेकेनिजम है कि oxytocin release हुआ तो और ज्यादा contraction होगा और ज्यादा oxytocin release होगा जब तक कि childbirth ना हो लिया है लिया रहे हैं नहीं यह event है the stimulatory reflects between the uterine contraction and the oxytocin secretion continues resulting in the stronger and stronger contraction this leads to the expulsion of the baby out of the uterus through the birth canal इसी को क्या बोलते हैं पर्चूरेशन तो बर्थ लेकिन आज के समय में normally यह normal delivery की बात हो रही है तो उसमें काट के हम बाहर निकाल रहे हैं चाहां वजाइन में कट लगा दे थोड़ा से वाइट करके निकालना बेभी को या इस्टमक में जहां पे भीर क्या करते हैं इंसीजन करते हैं वहां से बेभी को बाहर निकालते हैं ठीक है यह normal process की बात हो रही है तो इसमें बढ़ता है कि बच्चे को दूद पिलाना है ठीक है किसी को बोलते हैं lactation lactation बोलते हैं ठीक है जो बच्चा पैदा हो गया तो जो फर्स्ट मिल्क होता है starting वाला मिल्क होता है कुछ दिनों तक ठीक है वह यलोई होता है उसमें बहुत सारी होती है जो कि essential essential है किसके लिए बच्चे के बच्चे के जो प्रतिरोधक छम्टा होती है जो resistance होता है newborn babies का उसको promote करती है इम्यून सिस्टम को strong करती है बहुत जरूरी होता है तो यह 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 लो कलर मिल्क है कुछ दिनों वाला इगदम प्रिग्निन्स मतलब जैसे चाइल बच्चे कुछ दिनों तक यह रिलीज होगा produce होगा उसको बोलते है क्या बुलते हैं क्या मुलते है जाए जो फ्रवात में उसके बढ़ सेट काल स्प्राइब के लिए और यह बहुत ही जरूरी होता है बहुत ही जरूरी होता है बच्चे की इम्यून सिस्टम के लिए देखें सेवरल एंटी बाडिज एन एपसेलूटली एसेंटियल टू डवलप रजिस्टेंस पॉर दर नीव बॉन डेडिज तो यहां पर हमारा जो ह्यूमन रिप्रोडक्शन का चेप्टर हो फिनिस होता है और पांच लेक्चर होगा पूरा आप जिसको देखिए और अगर कुछ भी डाउट हो कुछ भी सजेशन हो तो प्लीज दुवास एंडू सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स टॉपिक में नेक्स चेप्टर के थैंक यू बही मच जाहिन झाल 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 झाल